जितनी लंबी चादर उतने पैर पसारो बादशा अकपर के दर्बारियों को अक्सर यह शिकायत रहती थी कि बादशा हमेशा बीरबल को ही बुद्धिमान बताते हैं, औरों को नहीं एक दिन बादशा ने अपने सभी दर्बारियों को दर्बार में बुलाया और दो हाथ लंबी दो हाथ चौड़ी चादर देते हुए कहा, इस चादर से तुम लोग मुझे सर से लेकर पैर तक धंक दो तो मैं तुम्हें बुद्धिमान मान लूँगा सभी दर्बारियों ने कोशिश की किंतू उस चादर से बादशा को पूरा न ढख सके, सिर छिपाते तो पैर निकल आते, पैर छिपाते तो सिर चादर से बाहर आ जाता आड़ा तिर्चा लंबा चोड़ा हर तरह से सभी ने कोशिश की किंतू सफल न हो सके अब बादशा ने बीरबल को बुलाया और वही चादर देते हुए उन्हें धंकने को कहा जब बादशा लेते तो बीरबल ने बादशा के फैले हुए पैरों को सिकोड लेने को कहा बादशा ने पैर सिकोडे और बीरबल ने सिर से पाउं तक चादर से धंक दिया अन्य दर्बारी आश्चर्य से बीरबल की ओर देख रहे थे तब बीरबल ने कहा जितनी लंबी चादर उतने ही पैर पसारो कैसी लगी आपको हमारी ये वीडियो जरूर बताए और आगे भी ऐसी वीडियो सबसे पहले प्राप्त करने के लिए अभी सब्सक्राइब करें